कश्मीर का पुर्ण राज का दर्जा समाप्त नहीं हुआ भी लीगली राज पुनर गठन विद्धैक 2019 जो संसद में रखा गया था वो पूरी तरह से अभी परभावी नहीं था अभी सब कुछ वहां डिजॉल्व करके उप राजपाल के जिम्में दे दिया गया था लेकिन सचा ही है कि वहां कोई सिस्टम अभी वैसा बना ही नहीं था कि राज है कि नहीं है कि आधा है कि पूरा अब चुके मनें इंटरिनेशनल रिलेशन का मामला होता दबाव भी था तो मोदी जी ने सब को बलवाया उन्ही को बलवाया जो पाकिस्तान का राग अलाप रहे थे महबूबा मुफ्ती भी आ गई बगल में फोटो भी खिचा गया वो मेरे पास है आप लोग के पास है कि नहीं है पता नहीं और कोई शोशल डिस्टेंसिंग भी नहीं था भाई सभी नेताओं ने कहा कि राज को शशक्त किया जाए पुर्न राजिद किया जाए परी सीमन मेरे मनुकूल किया जाए तो सब उनी की शर्ट माननी थी तो दो साल से संपरदाई के जिंडा क्यों बना दिया और 370 संपरदाई के जिंडा कैसे हो गया अगर एक देश और भारत का नारा है तो 370, 371 को तो समाप तो होना ही था लेकिन केवल 370 करके 371 आपको नहीं पता है फिर मैं आपके चैनल के माद्यम से बता देता हूं 371 पुरुटर के कई राजियों में अभी लागू है जहां इंटर परमिट लेकर ही आप जा सकते हैं ऐसे सीधे बस पकरके आप उन राजियों में नहीं जा सकते हैं उत्तर पुरुतर के राजियों की बात कर रहा हूं पांच चार पांच राजियों में है तो 371 एक भारत सिरेष्ट भारत बना रहा क्या 371 पर लोगों को साप सुंग गया और 370 सिर्फ इसलिए कि वहां पर मुस्लिम मैजूरिटी म हर चुनाओं चुनाओं तो साल बर होते रहते हैं कुल मिलाकर धुर्वी करन करके मुख मुद्दे से लोगों कट रहते हिंदू-मुसलमान मुद्दा नहीं है में है डाइवर्ट करना सरसों का तेल 200 से उपर पेट्राउल 100 से उपर जब 50 से उपर था तो हाय तोबा मच रह ता सरसों का तेल 100 भी नहीं गया था तब ही हाय तोबा मच रहा था जो रिफाइंड है वो बढ़ गया दाल किसान के यही तो लड़ाई किसानों की है न भाई खरीद रहे हो किसी और रेट में बेच रहे हो किसी और रेट में आटा जाईए लेने के लिए पैकट का 10 किलो का आटा खरीद के देखिए आपको रेट का पता चल जाएगा अजाईए किसान के यहां से गेहूं खरीदिये रेट का पता चल जाता जमीन आसमान का फर्क कर दिया गया बीच में ये कौन लोग है लड़ाई ये है लेकिन इन ही लड़ाईयों से मुद्दा हटाना दिमाग पर हो गया उनके बच्चों के सिक्षा पर हो गया खत्रा जो असल है उससे हटाया जारा दिमाग भटकाया जारा ये मुद्दा कुल मिला कर उत्तर परदेश की विशे में दो लाइन में समझ लें कि चुनाओ वही लोग जीतेंगे जिनकी रननीती इमानदारी से सब को साथ लेकर चलने की होगी अगर उनके दिमाग में कोई खोट होगा हम अमुक जाती की सत्ता बनाएंगे अमुक छेतर की सत्ता बनाएंगे अमुक दल की सत्ता बनाएंगे हम अमुक को मुखमंत्री बनाएंगे तो मौजूदा सरकार को हरा कर सत्ता प्राप्त करना मुश्किल और करो तो उनका को पार्टी है क्या क्या कर रहे हैं तो पीस-पार्टी फास्ताद वहां पैठा उबाइजित पार्टी तो अपर कास्ट पार्टी यही करों तो भाजपा यहीं तो चाही तो चाहिए तुकरे टुकरे गेंग का उस्ताद वहां बैठा हुआ जो टुकरे टुकरे करके ही अपना टुकरा ले लेता और हम टुकरे के लिए मोहताज होता है रोटी के टुकरे के लिए आप समझ रहे हैं तो यह सब कुछ खेल हो रहा है यह सिर्फ हो रहा मुख मुद्दों से हमारे दिमाग को भटकाया जा रहा है दाड़ी खत्रा है तो टूपी खत्रा है मैं गाता हूँ ना लडाए जो है ना दाड़ी की है न चोटी की है लडाए रोटी की है और फिर वाई बात बता रहे हैं ये तो एक उल्जा दिया गया हमको लडाई न दाड़ी की न चोटी की लडाई ये सिर्फ रोटी की रोटी की लडाई लडने में हम कहीं न कहीं मार इसलिए खा जा रहे हैं फेल इसले हो जा रहें, कि हम भी कहीं न कहीं, इसके समर्थन में, घुलत ढंक से आते हैं, और aggressive हो जाते हैं, हम उताहुले हो जाते हैं, खत्रा हो खत्रा खत्रा, ये चीज बंध करना परेगा, कहीं कोई खत्रा नहीं है, अभी बहुत संभावनाएं हैं लाखो कड़ोरों लोग हैं जो देश को समवेधानिक, सामाजिक और मैंने उस लाइन पर लेकर जाना चाहरे हैं जिसकी चाहत रखते हैं लोग लेकिन उन लोगों को पीछे की लाइन में रखा जा रहा और जो इस तरह के लोग हैं जो खत्रा-खत्रा करते हैं उनको मीडिया के माध्यम से भी और जिसको अलाव जिसको होना पॉलिटिकल वो लोग भी उनहीं को आगे बढ़ा देते हैं एक मोलवी अगर कुछ कह दिया उल चार रात दिन उसी का परचार भाईया कभी तेल पर भी बहस कर लो कभी खाने पर भी बहस कर लो कभी लालबत्ती पर भीक मागने वाले भारत के लोग हैं जाओ दिली अभी लालबत्ती पर देख लो आप है की नहीं है भारत के लोग हैं कोई रोहंगिया नहीं कोई बंगल वो वन भी भाग था, कुछ भी था, बसे थे, खरीद के एजेंटों ने ठग लिया, भै उनके पुर्ण रवास का मुद्दा होना चाहिए, टीवी पर ही नहीं मुद्दा, टीवी पर अगर कोई जबरन उसको डालेगा, तो वहां भी हिंदू और मुस्लिम करके डालेगा, कु पर तक करता हूँ, लाजयान भाग के चल्सित, यह राकेश जीवा जनम दिन नहीं है, यह सर्कार को मुद्दमान को हो गया कि एक महाशक्ति का ज़िए है, महाशक्ति का ज़िए है, यह सर्कार कुपिया बाद हो जा रहे है, पूरे शर्यंज रजिए, अब जो बहुत चाल्ब स्रीमा पर संगोचन पहुंन की स्टा है, यह राकेश जीवा जीवा जिए है, फ़र कैना है, अकर वैराईय सद गोके लाजुक्ति का ज़िए, रखो फूर में धनमें, स्रेज पूर में, स्रेज भर में गरनें, उन्कार नाम रखा गया राकेश. आपको बंसे से परूइस्ता, ये लागेश नहीं है, राम के अवतार है, रामने नाम के मने के से मने सपूद, राम के सपूद के नाम चेक नहीं हो, पर्मात महें जनम ज्याद, कि आप लोगों के हिस्ते बिए, शान दोजितों के हिस्ते जी, छे महींने होजे राम चुर्टू आगे जीओ, आप अपनी संख्या बनाएं, सर्तार को दिखाएं कि हम सब आगेंगी के समर्ठक हैं, पिसानों के समर्ठक हैं, ये आपकी ज्यूटी है, मैं आज जनम से इंगे सो बहुत आपका, राकेश की बेंगे, अपने मेंचन से, अपनी पेंचन से, पर्थी महापकान सुर्टे की घोचना करता हूं, आपकान से, अपनी आपकान से, बादा आत्मा मुझे शक्ति जे, मुझे आयू जूंगी जे, इस से की मैं से, आवतार की शेवापासन, जान्ना बादा,